आपका कल पेपर है तो पेपर से पहले इस video को आप पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, कल यही आप पूरा पूरा फॉलो करके आइएगा, आप पास हो जाएँगे, आप चिंता मत करिएगा। लेकिन मैं जो यहाँ पे टिप्स बताऊँगा, एक एक करके आपको तैयार करना है, इसी पर आपको फोकस करना है और आपको इसी पर काम करना है। आपको हर एक नंबर मिलेगा। समझ में आ रहा है? मुझे पता है कि आप लोग UP Board के छात्र हैं, जिनको English बहुत ही कम आती है, मतलब ना कि बराबर आती है। तो then आपको English में अच्छा नंबर चाहिए। अगर अच्छा नंबर चाहिए तो आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके आना है। कहाँ पर? अपने बोर्ड की परीक्षा में। अच्छा परफॉर्मेंस के लिए आपको कुछ अच्छे टिप्स की रिक्वायर होती है, जो कि मैं आपको इस video में समझाने वाला हूँ कि आप कौन-कौन से सर टिप्स को फॉलो करके आप अच्छा नंबर स्कोर कर सकते हैं, वो भी आप English के पेपर में, वो भी कल जब आप एग्जाम में बैठेंगे। देखिएगा, अब आपने दो पेपर ऑलरेडी दे दिया है, बायोलॉजी का, हिंदी का, मैथ जो भी था साइंस वाले दे चुके हैं। लेकिन अब है आपका English का। English एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशान करता है। बहुत बच्चों को ये आता भी नहीं सर कि गुरुजी हम कैसे करेंगे, क्या करेंगे, हमें कुछ भी नहीं पता। बहुत बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो बिल्कुल उनके लिए ये video है, आप इसकी मत करिएगा, video को पूरा वॉच करिएगा। आपको मैं हर एक वो टर्म, हर एक वो टॉपिक मैं करवा दूँगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आएगा, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, ठीक है ना। देखिएगा, first impression is the last impression. मैं आपको बोलूंगा जब भी आपको कॉपी मिलेगा तो सबसे पहले आप पैसेज करिएगा। किसको करेंगे सर? पैसेज को सॉल्व करेंगे, पैसेज को सॉल्व करेंगे, क्योंकि पैसेज एक ऐसा टॉपिक होता है जो कि हर एक बच्चा कर लेता है, वो चाहे पढ़ा हो चाहे ना पढ़ा हो, क्योंकि मैंने आपको सिखाया है कि पैसेज को कैसे किया जाता है। पैसेज में से ही क्वेश्चन का आंसर ढूंढ के लिखना रहता है। तो आप लोग सबसे पहले आप पैसेज को करिएगा। लिखने का सर सुपर तरीका क्या होना चाहिए, एकदम वीआईपी वाला, जिससे एग्जामिनर चाचा खुश हो और आपको नंबर दे। First impression the last impression है। पहले जो कॉपी पाएगा उसमें कहीं कट पीट मत करिएगा सर, कट पीट करेंगे तो नंबर कटेगा। दूसरा चीज, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिएगा। आप अपने जो आपके अंदर कॉन्फिडेंस है उसको लूज मत होने दीजिएगा। मतलब ये नहीं कि निराशा छा जाए, अरे गुरुदेव हमें तो आ ही नहीं रहा है, अरे गुरुदेव हम तो समझ नहीं आ रहा, हम करें करें क्या। तो ये आप जो आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस है उसको थोड़ा बढ़ा के रखना। जब कॉन्फिडेंस आप बढ़ा के रखोगे ना तो आपको खींच कर नंबर मिलेगा सर, खींच कर नंबर मिलेगा। समझ आ रहा है ना, भर भर के नंबर मिलेगा सब। अगर आप अपने कॉन्फिडेंस को कम नहीं होने देंगे तब। अगर आप अपने कॉन्फिडेंस को कम कर दिए तो आपका सर वहां पे नंबर डाउन होना शुरू हो जाएगा, तुरंत नंबर डाउन होगा। तो इसलिए आप कॉन्फिडेंस रखेंगे और वो भी प्रश्न करेंगे जो आपको नहीं आ रहा है। एक मैं आपको बता दूं।
कि अगर मान लीजिए कोई दस नंबर का प्रश्न है, दस नंबर का प्रश्न है, मान लीजिए वो दस नंबर का प्रश्न आप पूरा पूरा छोड़ दिए तो आपको एक नंबर मिलेगा? नहीं मिलेगा। एग्जामिनर क्या चेक करेगा? पेज चेक करेगा। आपने तो प्रश्न को टच भी नहीं किया। आपने अगर कुछ भी लिख दिया दस नंबर नंबर का है, कुछ भी लिख दिया, कुछ भी जो समझ आया, गलत उलत सही हुई, जो भी समझ आया लिख दिया, दस में से दो नंबर मैं लिख कर देता हूँ, आपको मिलेगा। कभी भी कॉपी नहीं कटती, कभी भी कॉपी नहीं कटती। दूसरी डाउट, प्रश्न उत्तर दोनों लिखेंगे। अब कैसे लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा पहले। ये आपका क्या है सर जी, आपकी कॉपी है, English की कॉपी सेम टू सेम आप लिख सकते हैं, क्वेश्चन आंसर दोनों साथ में लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं आ रहा है तो अगर आप डायरेक्ट आंसर देना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप आंसर भी करिएगा, कोई दिक्कत नहीं। जब भी आप पैसेज को डाल रहे हैं तो सबसे पहले आप सेक्शन जरूर डालें, section A reading, section B writing, section C आपका ग्रामर, सेक्शन डी आपका लिटरेचर होता है। तो आप सेक्शन ए कर रहे हैं तो सबसे पहले सेक्शन ए ही शुरू करिएगा, बेहतर रहेगा आपके लिए, कॉपी अच्छी भरेगी और अच्छा आप वहाँ पे प्रदर्शन कर पाएंगे। सबसे पहले आप सेक्शन ए डालिएगा सर, करेंगे पास हो जाएंगे, परेशान मत होइएगा। सेक्शन ए डालेंगे, फिर यहाँ पे जो भी आपका पैसेज रहेगा उसको यहाँ पे शुरू करेंगे, फिर dot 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 जहां पर खत्म हो रहा है वहां पर जाके सर यहाँ पे लिख दीजिए, खत्म। That's the answer, that's the answer. समझ में आ रहा है सर? समझ में आ रहा है तो आप इस प्रकार से इसको करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद, उसके बाद जैसे आप क्वेश्चन है, when is the real man is discovered, अब इसका जो आंसर रहेगा आप क्वेश्चन लिखिए ए, फिर आंसर लिखिए, क्योंकि आपने ऊपर डाल दिया है section A, section A question number one, question number one, या फिर ऐसे भी आप कर सकते हैं, मतलब एक English का जो पैटर्न होता है लिखने का, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, question answer, question answer, question answer, ठीक ना, क्वेश्चन आंसर, इस प्रकार के आप लिखते लिखते चले जाएंगे। तो जो आपका पैसे रहेगा क्वेश्चन आंसर दोनों साथ में लिखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, नंबर आपका नहीं कटेगा, ठीक है। जो बच्चे कहते हैं गुरुदेव क्वेश्चन लिख नंबर कट जाए, कहाँ कटेगा भाई, पेज भी भरेगा, नंबर भी आपका नहीं कटेगा। तो करने का टिप्स ये है कि आप पैसेज, पैसेज से आप ढूंढ ढूंढ के उसको आंसर दीजिएगा। जब बात करें हम राइटिंग की, राइटिंग में आप जिसका भी लिखना चाहते हैं, जैसे राइटिंग में आपका आर्टिकल रहेगा डॉरी सिस्टम, या फिर आपका अनएम्प्लॉयमेंट, या फिर अर्ली राइजिंग, या फिर हेल्थ is wealth, हाँ, या फिर आपका दे देगा your M, ambition, कुछ भी दे दिया। तो आप जिस पर भी करना चाहते हैं सर, जिस पर भी आप करना चाहते हैं, आप बढ़िया उसका पहले प्रॉपर हेडिंग डाल दीजिएगा कि हाँ डॉरी सिस्टम पर कर रहे हैं। इसके पहले आपको ये जरूर डालना है सेक्शन बी राइटिंग, ये आपको जरूर से जरूर डालना है। एग्जामिनर को बताना है कि हम सेक्शन बी कर रहे हैं सर, राइटिंग कर रहे हैं, तभी तो एग्जामिनर जान पाएगा कि हाँ ये कर रहा बंदा, इसीलिए आपका सेक्शन में बटे रहते हैं, तो आपको सेक्शन डालना अनिवार्य है। उसके बाद आप बढ़िया इसको उतारना उतारिए, नहीं तो जिसके बारे में आप करना चाहते हैं आप क्वेश्चन नंबर दो कर दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर दो जरूर कर दीजिएगा। राइटिंग कर रहे हैं ना, लेट वो आर्टिकल वाला, तो आर्टिकल करेंगे। उसके बाद एक चीज भी ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए आप इसको लिख रहे हैं, आप इसको लिख रहे हैं और आपको तीन आर्टिकल दिया है, आपको वो सर आपको आर्टिकल याद ही नहीं है। मान लीजिए आ गया पेपर में और वो आपको याद ही नहीं कोई और कुछ याद है, तो शुरू करा लाइन इससे रिलेटेड लिखिएगा, बाकी जो आपको आर्टिकल याद है बीच में भर दीजिएगा।
समझ में आ रहा है? कुछ समझ में आया? मान लीजिए अगर आ गया तो छाप देंगे, अगर नहीं फंसा तो जो आपको याद है शुरू का लाइन ये लिखो, बाकी जो याद है वही आप बीच में भर दीजिएगा। क्लियर? क्लियर है सर? ठीक है, चलिए आगे देखिएगा, ये आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं, अपना हेडिंग वेडिंग बना के। फिर आपका क्या आएगा? लेटर आएगा। क्या आएगा सर? लेटर। अब लेटर आपका तीसरा होता है, क्या रहता है? तीसरा। तो आपको दो लेटर रहेंगे। मैं आपको एक लेटर सुबह अपलोड किया था, कैसे कैसे क्या करना है, और मैंने पेपर में कई सारे लेटर करवा भी रहा हूँ और सुबह भी कल करवा दूंगा। तो आप लेटर जब करेंगे सर, तो लेटर करते वक्त विशेष तौर पर ध्यान देंगे कि आप इसमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट भी आप डालें। जैसे यहाँ पे सब्जेक्ट डालेंगे, लेटर तो यार कक्षा दसवीं में किए होंगे, कक्षा बारहवीं का मान लो बोर्ड है, कक्षा दसवीं का तो बोर्ड परीक्षा दिए दिए होंगे English से, English से, तो बढ़िया डालिएगा। फिर यहाँ पे लिखिएगा लेटर वोटर, जो मन में आए भर दीजिएगा, लेकिन आपको लिखा रहना चाहिए, लिखा रहना चाहिए। सेक्शन सी ग्रामर, नंबर खींचने का तरीका, आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है। मान लीजिए आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, अब गुरुदेव हम कैसे करेंगे, अब गुरुजी हम कैसे करेंगे? तो जब आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, अब आने वाले वक्त में कैसे करेंगे? तो जब ग्रामर की बात आए तो इसमें उतारना बढ़िया बढ़िया सेक्शन डालना, पहले ग्रामर, ग्रामर डालने के बाद क्वेश्चन लिखना, उसके बाद जो भी क्वेश्चन रहेगा सब आप ऑब्जेक्टिव के तौर पे लिख लेना। जो क्वेश्चन रहेगा ब्लैक से डालना, चारों ऑप्शन आप ब्लू से डालना, समझ आ रहा है? फिर यहाँ पे जो समझ में आए तुक्का ही ठोक देना, आ रहा है तो सही है, नहीं आ रहा है तो तुक्का में लिखना। क्या नहीं, कैसे लिखना गुरुदेव? तुक्का में लिखना, नंबर आपका खींच जाएगा, परेशान मत होइए, नंबर आपका खींच कर मिलेगा, तुक्का ठोक देना, काम हो जाएगा। समझ आ रहा है ना? तो इस प्रकार से आप ऑब्जेक्टिव वाला लिखेंगे, इस प्रकार से आपका ऑब्जेक्टिव लिखेंगे। ऑब्जेक्टिव लिखने का बेहतर तरीका यही है, इससे क्या रहेगा, थोड़ा देखने में अच्छा रहेगा और एग्जामिनर को अच्छा दिखाई देगा और आपको क्या खींचेगा, नंबर देखेगा, खींचेगा। कंपाउंड संपाउंड सेंटेंस में जो समझ में आएगा सब बदल देना, छोड़ना मत, छोड़ना मत, इज एम आर नॉट जो समझ में आए लगा देना। आ रहा है तो सब करोगे ही, नहीं आ रहा है तो जो समझ में आ रहा है वो करना, जो समझ में आ रहा है वो करना। इस प्रकार से आपको करते चले जाना है। बात करें ट्रांसलेट की, जब आप ट्रांसलेट कर रहे हो तो आपको क्या करना है, पहले डाल देना कि प्रश्नोत्तर संख्या अच्छा जो रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स, उसके बाद जो यहाँ पे आप कर रहे हैं उसको यहाँ पे डाल देना, हमें पालतू मुख डॉट डॉट डॉट, और उसके बाद उसका ट्रांसलेट। इस प्रकार से आपको लिखते हुए चलना है, जो मैं आपको बता रहा हूँ। अब अब बात आती है आपके शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन, सर उसको कैसे करना है। जब इसकी बात आती है सर, तो वो बोला है कि चालीस शब्दों में आंसर देना है। कितने शब्दों में? चालीस शब्दों में। तो डायरेक्ट आप चालीस शब्दों में दीजिएगा। मान लीजिए वहां पे जो प्रश्न पूछा आप पढ़ के गए, वैसे भी एक दिन का सर टाइम मिला है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दिया बोर्ड ने, लेकिन अगर मान लीजिए आपको वहाँ पे पेपर में नहीं आ रहा है तो आप शुरू का लाइन बनाइएगा, बाकी बीच में पैसेज, जो पैसेज दिया रहेगा ना पेपर में सबसे ऊपर तरफ, वहीं से लीजिएगा भर दीजिएगा, वहीं से लीजिएगा भरिएगा। लेकिन शुरू का जो लाइन रहना चाहिए, शुरू का लाइन थोड़ा बनाकर इसी से निकाल लीजिएगा, थोड़ा बनाकर इसी से निकाल लीजिएगा यहाँ से यहाँ तक, और फिर बिचवा में पूरा पूरा बिचवा में, कोई पढ़ने नहीं जा रहा है बीच में इतना, आप वही भर दीजिएगा उठा कर।
ठीक है ना? क्योंकि हमेशा जो examiner होता है ये शुरू की लाइन पढ़ता है, एक दो लाइन, ये शुरू की एक दो लाइन पढ़ता है, बाकी बीच में टाइम नहीं वो देखता है और आपको नंबर देता है, दे देता है भैया। इस प्रकार से आपको ए और बी वाला कर लेना है। फिर यहाँ पे आपका एक्सट्रैक्ट वाला आएगा, सेम टू सेम एक्सट्रैक्ट भी पैटर्न वैसी रहेगा। आप एक्सट्रैक्ट सब छाप देना, एकदम छाप देना, कुछ नहीं। बात करेंगे सेंट्रल आइडिया की सर। सेंट्रल आइडिया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें तीन चार सेंट्रल आइडिया सेलेक्टेड है, उससे बाहर नहीं आएगा। My mother at sixty six, keeping fit, a thing of beauty, <laughs> हो जाएगा इतने में, परेशान मत होइए। तो आपको बढ़िया क्या करना है, प्रश्न नंबर दस, ए थिंग ऑफ ब्यूटी, बढ़िया सेंट्रल आइडिया लिख देना है और फिर इधर आपको लॉन्ग गोल लिख देना और आप हो जाओगे पास, परेशान मत होना। और जब आप ये लॉन्ग होना है तो पैसेज में से खींच के छापना और ऐसे आप करके आना, आप पास हो जाओगे। पेपर से पहले ये इंपॉर्टेंट video था भैया, एक बार देख के जाना। इसके पहले तो मैंने अपलोड किया था, लेकिन इसमें जो मैं चीज़ें बताया हूँ आप विशेष तौर पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आपका पेपर है कल। और बेस्ट ऑफ लक, परेशान मत होइएगा, आपका हो जाएगा। बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस करके आइएगा, बाकी जो होगा यार देखा जाएगा यार। आप क्यों परेशान हो जाते हैं सर इतना, आप क्यों परेशान हो जाते हैं? इतना परेशान मत होइए सर, इतना परेशान मत होइए सर। अगर इतना परेशान हो जाएंगे ना तो दिक्कत हो जाएगा सर। आप इतना परेशान मत होइए, आप पास हो जाएंगे, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, thank you, जय हिंद। और हाँ, चैनल को यार सब्सक्राइब करके जाओ।